Welcome to you all at my YouTube channel Study Time with S.K. Hello, this is Sonali Kumari और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीएससी practical एग्जामिनेशन से रिलेटेड update के बारे में। तो चलिए देखते हैं किस रीजनल सेंटर से आया है नया update. अब हम आ चुके हैं पटना ignou के रीजनल सेंटर की वेबसाइट पे। यहाँ पर आपको नीचे आना होगा टर्म एंड इवेंट सेक्शन के अंदर जितने भी पटना रीजनल सेंटर से बिलोंग करने वाले स्टूडेंट हैं उन सभी के पास मैसेज भी जा चुका होगा कि उन्हें अपना जो google form है उसको फिल करना है। तो सबसे पहले इसी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है selection of exam centre for BSc lab courses for TEPE December 2020 term and practical examination 6 मार्च को इसे update किया गया है। मैं यहाँ से इसको ओपन करके आपको दिखा देती हूँ। इसके बाद ये नया पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पर क्लिक फॉर डिटेल्स लिखा हुआ है। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे इसके बाद आपके सामने एक google form की लिंक होगी जो यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर अभी ओपन हो रही है। ये है वो link, selection of exam centre for BSc lab courses for TEPE December 2020। आपको इसके अंदर आना है। एक चीज़ यहाँ पर और भी अच्छे तरीके से लिख दिया गया है कि जितने भी बीएससी के ओल्ड प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं उन्हीं स्टूडेंट के लिए ये जो फैसिलिटी है वो अवेलेबल है, क्योंकि उन्हीं स्टूडेंट के जो लैब प्रैक्टिकल्स हैं वो होने वाले हैं। आपको किस तरीके से फिल करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पर आपको अपना प्रोग्राम डालना है जो कि बीएससी है। अपना इनरोलमेंट नंबर आप यहाँ पर डाल लीजिएगा। इसके बाद आपको कोर्स कोड सेलेक्ट करना होगा कि आपको किस किस कोर्स के लिए अपना practical एग्जामिनेशन देने जाना है। जैसे कि मान लीजिए आपके पास C H E twelve L है, L S C fourteen L है, तो इस तरीके से आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप अपना यहाँ पर नाम डालेंगे। एक और चीज़ की जो फॉर्म होती है उसको एक्यूरेसी के साथ फिल करना चाहिए, तो आप कोई भी मिस्टेक मत कीजिएगा। यहाँ पर एक नई चीज़ की गई है पटना रीजनल सेंटर के द्वारा, ये है अपने नियरेस्ट में आपको एग्जामिनेशन सेंटर पे चूज़ करने का मौका यहाँ पर दिया जा रहा है। आपके पास यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर की लिस्ट आ चुकी है, जैसे कि जेपी यूनिवर्सिटी जो छपरा में है, गया कॉलेज है जो गया में है, एएन कॉलेज पटना और टीपीएस कॉलेज पटना। तो ये चार एग्जामिनेशन सेंटर्स रखे गए हैं। आप जो भी आपका नियरेस्ट एग्जामिनेशन सेंटर हो उसे आप यहाँ से ऑप्ट कर सकते हो। इसके बाद आपको मोबाइल नंबर, अपना ईमेल आईडी डालने के बाद सबमिट कर देना है। तो ये पटना रीजनल सेंटर के जो स्टूडेंट हैं सिर्फ उन्हीं के लिए फैसिलिटी है। वही स्टूडेंट जो हैं वो अपना यहाँ से google form फिल करने के बाद लैब एग्जामिनेशन के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। तो ये update है पटना रीजनल सेंटर से। आगे इस तरीके के डिफरेंट रीजनल सेंटर से जो भी update आएगी वो हम आप तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे। पिछले दिनों Pune regional centre, Delhi R C two और आज पटना रीजनल सेंटर ने अपने अपने google form की लिंक जो है वो दे दी है। वहीं पर अगर हम बात करें तो Kolkata regional centre, Mumbai regional centre और मदुरई रीजनल सेंटर, इन तीनों रीजनल सेंटर ने अपने एलिजिबल स्टूडेंट की लिस्ट जारी की थी। तो अगर आप इन रीजनल सेंटर से बिलोंग करते हैं तो आप अपने लिस्ट में जा कर के अपने नाम को चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको अपना कोर्स कोड भी चेक करना है कि किन किन कोर्स के लिए आप एलिजिबल हैं इस बार Bsc lab practical देने के लिए। तो ये तो था आज का update. ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, अपने फ्रेंड्स तक ज़रूर ये इन्फॉर्मेशन पहुंचाएं। और अगर आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि कुछ ही दिनों में हम यहाँ पर लैब practical के एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन भी स्टार्ट करने वाले हैं। तब तक के लिए स्टे ट्यून। जय हिंद, जय भारत।